Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है लॉस ऑफ Excitation Protection का Part-2 का वीडियो है। इसका पहले हम लोग Part-1 का वीडियो में हम लोग लॉस ऑफ Excitation का कॉज एंड इफेक्ट के बारे में डिस्कस किया था। जैसे लॉस ऑफ Excitation क्या-क्या रीज़न से हो सकते हैं हमारा सिंक्रोनस मशीन में, और लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन पे हमारा सिंक्रोनस मशीन का बिहेवियर कैसे रहते हैं वो भी हम लोग दो केस में डिस्कस किया था। एक हमारा पार्शियल लॉस ऑफ Excitation का केस में, एक कंप्लीट लॉस ऑफ Excitation का केस में भी ये मशीन का बिहेवियर कैसे रहते हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस किया था लास्ट वीडियो में। और इसके बाद वो लॉस ऑफ Excitation का वजह से हमको क्या डैमेज हो रहे हैं, हमारा मशीन में क्या डैमेज हो रहे हैं, और हमारा जो मशीन जिस सिस्टम में कनेक्ट किया था पावर सिस्टम में उसमें क्या फ़र्क पड़ रहे हैं, क्या इफेक्ट कर रहे हैं लॉस ऑफ Excitation का वजह से, और ये Excitation लॉस ऑफ Excitation में आपको प्रोटेक्ट करने का क्या ज़रूरी है, वो सारे की सारे वीडियो डिटेल से हम लोग ये Part-1 का वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आप नहीं देखा है तो प्लीज़ वॉच दैट वीडियो है फ्रेंड्स। आज की वीडियो में हम लोग ये लॉस ऑफ Excitation का प्रोटेक्शन, हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटेक्शन कैसे कैसे इसको हम लोग इसका लॉस ऑफ Excitation कंडीशन में हम लोग मशीन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इसका ओवरव्यू और दो सिंपल, अ, सिंपल, अ, जो, अ, डिटेक्शन मेथड्स है, दो प्रोटेक्शन मेथड्स का बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स एक ओवरव्यू है, जैसा लास्ट वीडियो का छोटा सा है, जैसे हमारा ये हमारा मिशन है, सिंक्रोनस जनरेटर है, इसका जो इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ है, जो इंटरनल जनरेटर जनरेटेड ईएमएफ है वो ई है, और हमारा मिशन का सिंक्रोनस इंपिडेंस प्लस हमारा सिस्टम का इंपिडेंस एक्स है, और ये हमारा सिस्टम या ग्रिड का वोल्टेज है फ्रेंड्स we, या टर्मिनल वोल्टेज है इस मिशन का। तब हमारा क्या होगा, अगर इस मिशन का अगर हम पावर देखेंगे तो जो इलेक्ट्रिकल पावर जो जनरेटेड है इस मिशन का, अगर आप देखेंगे तो वो इक्वेशन है, ये इस इक्वेशन से गवर्न करते हैं। जो power P is equal to E V by X sine delta है। सो हमारा जो, अ, पावर जनरेटेड है या इलेक्ट्रिकल पावर जो सप्लाई करते हैं mission, that is directly proportional to है हमारा जो internal, अ, जनरेटेड ईएमएफ ई है, और हमारा जो टर्मिनल वोल्टेज वी है, और साइन ऑफ इसका जो एंगल डिफरेंस है या स्टेटर और रोटर का मैग्नेटिक एक्सिस का एंगल डिफरेंस है, वो साइन ऑफ डेल्टा का प्रोपोर्शनल है, और इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल या इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू हमारा जो मिशन का ये रिएक्टेंस और हमारा सिस्टम का रिएक्टेंस है। ठीक है फ्रेंड्स, सो ये है हमारा P is equal to E V by X sine delta है। अगर इसका आप कर्व देखेंगे तो कैसे होते हैं, इसका वाई एक्सिस में आप इसका जो इलेक्ट्रिकल पावर है जो जनरेटेड है, और एक्स एक्सिस में इसका डेल्टा है, इसका जो लोड एंगल है, यानी ये तो ये दोनों का ई और वी के बीच में जो एंगल डिफरेंस है, ये दोनों का अगर आप ड्रॉ करेगा तो that is nothing but P max sine delta है, वो पी मैक्स है ई वी बाई एक्स है, तो एक साइनसोइडल कर्व है। इसका जो मैक्सिमम है पी मैक्स है that is E V by X है, ये मैक्सिमम पॉइंट है। सो जनरली हमारा क्या होता है, हमारा जो स्टीम टर्बाइन फॉर एग्जांपल कोई भी टर्बाइन है, इसका जो टर्बाइन का प्राइम मूवर का इसका जो मैकेनिकल सप्लाई है, इनपुट सप्लाई है, वो मैकेनिकल का ये है। सो एक करस्पॉन्डिंग जहाँ ये मीट होते हैं उस वो करस्पॉन्डिंग इसका जो इलेक्ट्रिकल पावर जनरेटेड होते हैं और वो इसका करस्पॉन्डिंग डेल्टा एंगल होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये ऑलरेडी हम लोग डिस्कस किया था। जो लॉस ऑफ Excitation कंडीशन में क्या होगा, हमारा जो इंड्यूस्ड इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ है E that is governed by हमारा फील्ड है। हमारा जो फील्ड का फ्लक्स अगर है तो वो ई रहेगा, अगर फील्ड है ही नहीं है तो वो ई आपको ड्रॉप होगा। ठीक है फ्रेंड्स, सो इस केस में हमारा क्या होगा, ई वी बाई एक्स में जो ई, ई कम हो रहा है तो सो ई वी बाई एक्स है जो मैक्सिमम पावर है ई वी बाई एक्स है वो आपको कम हो जाएगा लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन पे। सो आपको for example 100% field current पे आपका ये आपका कर्व दिख रहा है तो इसका पावर एंगल का कर्व ये 80% का केस में ये आपको यहाँ आपको दिखेगा 80% इसका, और 60% का केस में आपको ये है, 40% का केस में ये है फ्रेंड्स, मतलब आपको कम हो जाएगा इसका जो कर्व का, और इसका जो मैक्सिमम पावर है ई वी बाई एक्स है वो भी आपको कम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये ऑलरेडी हम लोग पहले का वीडियो में हम लोग डिस्कस किया था, ठीक है, इसीलिए आज की वीडियो में हम लोग ज़्यादा इसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे फ्रेंड्स। ठीक है, लेकिन अभी हमारा सिंपल मेथड है फ्रेंड्स, जो हमारा लॉस ऑफ Excitation मतलब क्या हो रहा है, हमारा जो ई कम हो रहा है इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ, जो इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ ई कम हो रहा है, यही हमारा मेन प्रॉब्लम है। जो मेन प्रॉब्लम हमारा मिशन को क्रिएट कर रहे हैं वो यही कर रहे हैं, इसी का वजह से ही हमारा पावर एंगल कर्व आपको नीचे शिफ्ट हो गया, डाउन हो गया था। इसी वजह से आपको इसका जो डेल्टा इंक्रीज हो रहे हैं और मिशन का ये स्टेबिलिटी पकड़ने के लिए मिशन आपको ऑसिलेट होता रहेगा और फाइनली आपको ओवर the synchronous speed मतलब इसका स्पीड बढ़ के आपको एक इंडक्शन जनरेटर जैसे ये बिहेव करेगा फाइनली, जैसे हमने लास्ट वीडियो में इसका बारे में step by step clearly discuss किया था। ठीक है, सो जो मेन प्रॉब्लम है that is ये इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ। सो हमको लॉस ऑफ Excitation हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं हमको पकड़ने के लिए, अगर ये इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ है, अगर ये आपको पता है, अगर इसका वैल्यू आपको पता है तो आपको आराम से बता सकते हैं ये लॉस ऑफ Excitation नहीं है। अगर ये कभी भी आपको कम हो रहे हैं मतलब आपको फील्ड का Excitation है आपको लॉस हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। अगर ये बढ़ रहे हैं तो फील्ड का Excitation आपको बढ़ रहे हैं। सो यही एक ऐसा फैक्टर है, इसी का वजह से हमारा मिशन है मेन आपको फ़र्क पड़ रहा है लॉस ऑफ Excitation कंडीशन पे। ठीक है फ्रेंड, सो आपको ये अगर आप मेजर करेगा तो आपको आराम से लॉस ऑफ Excitation Protection को आप डिटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये ई है आपको इंटरनल इंड्यूस्ड ईएमएफ है वह आप प्रैक्टिकली आप मेजर नहीं कर सकते। थियरेटिकली हम लोग ऐसे बताते हैं, आपको पता ही यही वोल्टेज है, जो टर्मिनल वोल्टेज आपका जो मिशन का बाहर इसका जो टर्मिनल में आपको मिलेगा वोल्टेज वही आपको पता है, और मिशन का रिएक्टेंस आपको पता है। इससे हम लोग जनरली कैलकुलेट करते हैं, लेकिन इसको आपको पकड़ नहीं सकते, आप इसको वैल्यू आप नहीं पता है कभी भी। रिले आप कोई भी आप मेजरमेंट किया तो यहाँ आपको कोई रिले आप मेजर नहीं कर सकते इसका वोल्टेज। आप जो लगा सकते हैं जो फिजिकल एक्सेसिबल पॉइंट है हमारा जो जनरेटर का इसका टर्मिनल में आप लगा सकते हैं, राइट फ्रेंड्स, टर्मिनल में ही लगा सकते हैं आप। इसका जो एयर गैप में आप इसको लगा नहीं सकते कोई भी एक्सेस पॉइंट। सो आपको जो आपको मिलेगा हमेशा यही मिलेगा। सो इसी वजह से आपको लॉस ऑफ Excitation Protection सबसे कॉम्प्लेक्स प्रोटेक्शन है। आप अगर जनरेटर का कोई भी प्रोटेक्शन देखेगा तो इसमें आपको थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोटेक्शन है related to excitation related protection से। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, क्योंकि इसका जो ई का मेजरमेंट आपको पॉसिबल नहीं है, इसकी वजह से आप इनडायरेक्ट मेथड में, जो इनडायरेक्ट वे में आप इसको डिटेक्ट कर रहे हैं हम लोग लॉस ऑफ Excitation या आउट ऑफ स्टेप प्रोटेक्शन आप इनडायरेक्ट वे में डिटेक्ट कर रहे हैं, इसी वजह से आपको सबसे टफ और कॉम्प्लेक्स जैसा लगता है इसको जो समझना, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन नो वरी है, हम आपको क्लियर कर देंगे लॉस ऑफ Excitation का, इसका जो डिटेक्शन मेथड का बारे में, सारे प्रोटेक्शन का बारे में आपको क्लियर आइडिया हम, हम दे देंगे फ्रेंड्स, हम डिस्कस करेंगे। तो इसी वजह से हम लोग ई मेजर नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए आपको इनडायरेक्ट वे में आपका, आप, आपका रिले है, आपका डिटेक्शन मैकेनिज्म है, आप यहाँ लगा के, मतलब जनरेटर का टर्मिनल पॉइंट पे आप लगा के आपको इनडायरेक्ट वे में आप इसको ई को मेजर कर रहे हैं या ई का इम्पैक्ट को आप मेजर कर रहे हैं, सो that हम लोग डिसीजन ले पा रहे हैं ये लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन है या नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। सो यही हमारा डिटेक्शन मेथड है। सो हम लोग कैसे डिटेक्ट करते हैं इसको, इसको डिटेक्ट करने के लिए फ्रेंड्स हमारा बेसिकली छः तरह का मेथड है, अभी यूनिवर्सली फॉलो कर रहे हैं। उसमें सबसे बेसिक और पुराना मेथड है फ्रेंड्स हमारा DC under current. DC under current क्या होते हैं, जैसा हमने पहले वीडियो में हम लोग इसका जो स्टैटिक और इसका ब्रशलेस Excitation सिस्टम्स के बारे में बताया था, कोई भी Excitation सिस्टम में फाइनली हम लोग डीसी करंट है, <coughs> सॉरी फ्रेंड, डीसी करंट है, हम लोग डायरेक्टली इसका फील्ड वाइंडिंग में दे रहे हैं, नहीं है तो कोई एसी एक्साइटर का थ्रू इसको दे रहे हैं, ठीक है। अगर जो एसी एक्साइटर का थ्रू भी दे दिया तो अगर आप इसका जो डीसी करंट है, जो आपका डीएवीआर नहीं है तो एवीआर से जो डीसी करंट जो जाता है, अगर वो कम हो गया तो लॉस ऑफ Excitation ही है। अगर वो सही से दे रहा है तो वो सही है, जनरली जो बेसिक फंडामेंटल चीज़ है, तो उसी का बेसिस में ये आपको DC under current protection based है, ठीक है फ्रेंड। ये सिंपली आपको जो डीएवीआर का आउटपुट जो जाते हैं उसका करंट मॉनिटर करते हैं, ठीक है, उसका बेसिस में ये डिसीजन लेते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और इसका जो नेक्स्ट फन डिटेक्शन मेथड है फ्रेंड्स। सिंपली हम लोग जैसा हम लोग लास्ट पहले वीडियो में हम लोग डिस्कस किया था लॉस ऑफ Excitation कंडीशन में इफेक्ट क्या होते हैं, हमारा मिशन है जैसे पहले हमको Reactive Power सप्लाई कर रहे हैं लेकिन अभी Reactive Power ये कंज्यूम कर रहे हैं। सो आप Reactive Power का डायरेक्शन क्या हो गया, उल्टा हो गया। अगर आप कोई भी आपको Reactive Power का Reverse Reactive Power का कोई रिले लगाया, इसका वो रिले ऐसे ही है आपको रिवर्स पावर में आपको Reactive Power अगर आपको इन्वर्स हो रहे हैं, मतलब आपको सप्लाई करने का जगह अगर ये कंज्यूम कर रहे हैं तो वो भी एक कंडीशन है लॉस ऑफ Excitation है। सो इसके द्वारा भी आपको ये लॉस ऑफ Excitation को आप डिटेक्ट कर सकते हैं, राइट। सो ये दोनों बहुत ही सिंपल और वेरी सिंपल मेथड से आपको समझने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो आज की वीडियो में ये दोनों मेथड के बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे। और भी थोड़ा मेथड से है लेकिन वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स मेथड से है, थोड़ा आपको समझना थोड़ा सा मुश्किल रहते हैं, लेकिन आगे वीडियोस में हम लोग इसके बारे में भी आपको क्लियर व्यू दे देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। वो एक, वो प्रोटेक्शन से फ्रेंड्स हमारा सबसे पहले हमारा इम्पीडेंस बेस्ड है, जैसा आर एक्स स्कीम है। Are x scheme based protection में इसमें हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो जनरेटर टर्मिनल है, ठीक है, <clears throat> बाकी सारे प्रोटेक्शन का केस में क्या कर रहे हैं हम लोग, सिंपली जो जनरेटर का टर्मिनल पे हम लोग रिले लगाया और इसका जो जनरेटर टर्मिनल पे इसका आर और एक्स का प्लॉट हम कर देंगे और उस केस में आपको लॉस ऑफ Excitation कंडीशन में इसका आर एक्स जो रिले यहाँ जो मेजर करते हैं इसका रिले का ये जनरेटर साइड यहाँ से टू वोल्ट जनरेटर देखेगा, ये, ये टू वोल्ट जनरेटर में रिले का अगर loss of Excitation condition normal condition पे इसका रेसिस्टेंस रिएक्टेंस है, इसका जो प्लॉट है इंपिडेंस प्लॉट कैसे रहता है वो हमको समझ गया तो, और आपको लॉस ऑफ Excitation में अगर आपको Excitation है ही नहीं है तो उसका आर एक्स में क्या अंतर पड़ता है अगर आपको पता है तो आप इसमें एक आ, मतलब आप इसमें एक डिसीजन ले सकते हैं या लॉस ऑफ Excitation कंडीशन है या नॉर्मल कंडीशन है, ठीक है फ्रेंड्स। सो सिंपली हमारा रिले ये करते हैं, उसको समझने के लिए आपको नॉर्मली क्या रहते हैं, अगर इसका जो टर्मिनल पे टू वोल्ट्स अगर जनरेटर का साइड अगर देखेगा तो इसको अगर इस इसमें जो आपको आर एक्स प्लेन में इसका हर एक पॉसिबिलिटी में हर एक पावर का रीडिंग पे अगर इसका आर एक्स डायग्राम में अगर इसका नॉर्मल कंडीशन पे आपको प्लॉट पता है, अगर इसका लॉस ऑफ Excitation कंडीशन पे इसका प्लॉट पता है, तब आपको आराम से इसका आप डिसीजन ले सकते हैं फ्रेंड्स। सो वही आपको आर एक्स है, ठीक है, आर एक्स स्कीम है। दूसरा स्कीम है फ्रेंड्स हमारा जी बी स्कीम है, जैक्स आर एक्स का उल्टा है, वो आपको एडमिटेंस का प्लॉट में, पहले वाला क्या है इंपिडेंस का प्लॉट में अगर आप मेजर किया तो वो आर एक्स का स्कीम है, रेसिस्टेंस और रिएक्टेंस का स्कीम है। अगर आप एडमिटेंस का पॉइंट ऑफ व्यू में अगर आप इसका जो कंडक्टेंस और इसका जो ससेप्टेंस है रिएक्टेंस का ऑपोजिट है, जस्ट ऑपोजिट। अगर वो रिले आपको जी और बी, ठीक है, इसको हम बोलते हैं जी बी स्कीम, ठीक है, उसमें आपको इसका जो कंडक्टेंस और इसका जो ससेप्टेंस अगर आप इसको मेजर कर रहे हैं टर्मिनल पे, और आपको नॉर्मल कंडीशन पे इसका प्लॉट क्या है और लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन पे इसका प्लॉट क्या है, अगर आपको पता है तो तब भी आप आराम से इसको आप डिटेक्ट कर सकते हैं। मतलब आप इस पर एक डिसीजन ले सकते हैं रिले का थ्रू, या लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन है या नहीं है, राइट फ्रेंड्स। और आपका नेक्स्ट मेथड है आपको पी क्यू स्कीम है, आपको एक्टिव और Reactive Power, फाइनली आपको एक्टिव और Reactive Power अगर दोनों देखकर, क्योंकि हम लोग जैसे पहले वीडियो में डिस्कस किया था लॉस ऑफ Excitation कंडीशन पे आपका जो Reactive Power है इसका डायरेक्शन उल्टा होगा, आपको रिवर्स होगा। पहले मशीन आपको सप्लाई कर रहा था, अभी मशीन क्या होगा आपको कंज्यूम करेगा, ठीक है, एक सिंक हो गया रिएक्टिव सोर्स। और इसका जो रिएक्ट, इसका एक्टिव पावर है, पहले जो आपको एक्टिव पावर ये लोड दे रहे हैं जनरेटर, अभी वो क्या है, जैसे ये इंडक्शन में जनरेटर जैसे बिहेव करेगा तो वो इतना एक्टिव पावर ये डिलीवर नहीं कर सकते, इतना अ, मतलब जो इसका जैसे पहले आपको इतना पावर आपको डिलीवर कर रहे थे सिस्टम को, लेकिन जैसे ही ये सिंक्रोनस मशीन से इंडक्शन मशीन चला गया तो वो पावर ऑब्वियसली इससे कम होगा पीई से, ठीक है। जो क्यों कम होगा आपको पहले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया था। सो आपको एक्टिव पावर और Reactive Power दोनों अंतर हो रहे हैं। सो नॉर्मल कंडीशन पे इसका एक्टिव और Reactive Power power capability curve जो हम ऑलरेडी डिस्कस किया था, और इससे बाहर चला गया तो लॉस ऑफ Excitation कंडीशन पे क्या होगा, अगर वो आपको पता है तो उस बेस में भी आप इसका रिले में आप डिसीजन ले सकते हैं, लॉस ऑफ Excitation कंडीशन है या नहीं तो कोई और कंडीशन है वो आप पकड़ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट रिले है फ्रेंड्स हमारा you I based scheme है। अगर आप इसी रिले, रिले में आप यहाँ आपको एक सी टी पी टी लगा के आप इसका वोल्टेज भी और करंट भी ले रहे हैं और इसका बीच में एंगल है, आप टूवर्ड्स रिले जनरेटर साइड है, इसका जो, जो जनरेटर जो वोल्टेज और जो करंट सप्लाई कर रहे हैं और इसका बीच में एंगल को अगर आप देखेगा तो आप उस बेसिस में भी आप इसको लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन बता सकते हैं, क्योंकि हमारा नॉर्मल केस में क्या होता है, हमारा जनरेटर हमेशा Reactive Power क्या करते हैं, सप्लाई करते हैं। सो ये हमेशा लैगिंग पावर में आपको यू और बी आई के बीच में लैगिंग, अ, पावर फैक्टर एंगल रहते हैं। लेकिन जब लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन पे Reactive Power कंज्यूम करेगा तब और यू आई ई आई के बीच में ये जनरेटर क्या करेगा, लीडिंग पावर में ऑपरेट करेगा, अंडर Excitation कंडीशन में ऑपरेट करेगा। तब आपको यू आई और आई के बीच में जो एंगल है उसमें अंतर पड़ रहे हैं, तो उस बेसिस में भी आप जज कर सकते हैं लॉस ऑफ Excitation कंडीशन है या नहीं है, राइट फ्रेंड्स। सो ये सारे हमारा स्कीम्स है। So DC under current scheme है और Reverse Reactive Power है, आर एक्स बेस्ड स्कीम है और जी बी बेस्ड स्कीम है जैसे मैं आपको बताया था। इसके बाद पी क्यू बेस्ड स्कीम है, एक्टिव और Reactive Power बेस्ड है। इसके बाद यू और आई आई का बेस्ड स्कीम है, ठीक है। इतना सारे स्कीम्स का मतलब इतना सारे डिटेक्शन मेथड का थ्रू हम लोग लॉस ऑफ Excitation Protection को हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और ये सारे की सारे स्कीम में हम लोग दो तरफ का कंडीशन देते हैं कि सारे की सारे स्कीम में loss of excitation without system under voltage है, उसमें आप थोड़ा डिले दे सकते हैं इस लॉस ऑफ Excitation Protection में, क्योंकि आपको सिस्टम में अंडर वोल्टेज है ही नहीं है, मतलब सिस्टम सफिशिएंट है। जो आपको मिशन है लॉस ऑफ Excitation का वजह से इसका जो एक्टिव और Reactive Power ड्रॉप हो गया, या उसकी वजह वो, वो आपको अगर कोई और सिस्टम से आपको इसका आपको बूस्ट मिल रहा है, सिस्टम से सपोर्ट मिल रहा है, तो आपको सिस्टम में क्या होगा, आपको अंडर वोल्टेज नहीं मिलेगा। आपको अंडर वोल्टेज नहीं है तो आपको लॉस ऑफ Excitation Protection में आप इसको जो डिसीजन लेने के लिए और थोड़ा टाइम ले सकते हैं, वही हमारा टाइम डिले है, ठीक है। क्योंकि ऐसा हो सकता है फ्रेंड्स बहुत सारे कंडीशन पे सिस्टम में हमारा सिस्टम में कोई भी ट्रांसिएंट्स आते हैं, कोई एबनॉर्मलिटीज आते हैं, तब मिशन या लॉस ऑफ Excitation कंडीशन जैसे बिहेव करते हैं, लेकिन जैसा बाहर का फॉल्ट है तो अगर वो क्लियर हो गया तो मिशन अपने आप जैसे पहले ऐसे ही चलेगा, ठीक है। सो उस कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए हम लोग दो तरफ का कंडीशन है, एक सिस्टम है loss of excitation without under voltage है, इसमें आपको टाइम डिले बेस्ड प्रोटेक्शन है। अगर लॉस ऑफ Excitation अगर डिटेक्ट कर रहे हैं और उसी कंडीशन पे सिस्टम पे अंडर वोल्टेज भी हो रहे हैं, तब आपको उस मिशन को आपको ट्रिप करना ही करना है, मतलब कितना जल्दी करेगा तो उतना अच्छा ही है। इसीलिए आपको loss of excitation with under voltage में आपको ऑलमोस्ट इंस्टेंटेनियस जैसा आप इसको टाइम डिले देते हैं, और loss of excitation without under voltage में क्योंकि आपको सिस्टम में फ़र्क नहीं पड़ रहा है इसीलिए थोड़ा सा टाइम डिले देते हैं। इसीलिए टाइम डिले देते हैं क्योंकि सिस्टम में सिस्टम ऑलरेडी सपोर्ट कर रहे हैं और सिस्टम में अंडर वोल्टेज नहीं है, और थोड़ा देर और वेट करेगा तो ये लॉस ऑफ Excitation अपने आप रीसेट हो जाएगा जैसे सोचकर हम लोग with under with without under voltage में थोड़ा टाइम डिले देते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सो ये सारे प्रोटेक्शन है, लेकिन आज का वीडियो में सारे के सारे हम लोग कवर नहीं कर पाएँगे, इसीलिए हम लोग जो बेसिक और बहुत सिंपल प्रोटेक्शन से हमारा DC under current based protection और हमारा reverse reactive power based protection, ये दोनों बहुत ही सिंपल बेस्ड प्रोटेक्शन से वो दोनों को हम आज के वीडियो में हम लोग देख लेंगे फ्रेंड्स। ये बाकी हम लोग अलग वीडियोस बनाएँगे इसका कंसिक्वेंट वीडियो से, उसमें हम लोग बाकी का स्कीम्स के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमारा DC under current based loss of excitation protection है, ठीक है friends. So DC under current based protection में हम लोग क्या करते हैं, सो ये हमारा जनरेटर का फील्ड वाइंडिंग है, ठीक है। जो ये हमारा जो डी ए वी आर से या नहीं तो जो एक्साइटर से आ रहे हैं वो है फ्रेंड्स हमारा, ठीक है। यहाँ हम लोग क्या करते हैं, सिंपल हमारा शंट है, ये सिंपल हमारा संट से फ्रेंड, जैसे हम लोग बैटरी चार्जर्स का वीडियो में हम लोग डिस्कस किया था, संट का थ्रू हम लोग इसका एम्पियर मेजरमेंट, जैसा हम सीटी तो हर जगह लगा नहीं सकते हैं, यहाँ आपको डीसी सीटी लगाना है तो थोड़ा कॉस्ट भी पड़ते हैं, या डीसी सीटी या नहीं है तो आपको हॉल इफेक्ट वाला सीटी है वो लगाना पड़ते हैं। अगर आप इसको ये DC current based loss of excitation protection इतना एक्यूरेट स्कीम नहीं है फ्रेंड्स, तो आपको इसीलिए आपको ये डीसी सीटी या नहीं तो हॉल इफेक्ट सीटी नहीं लगाते हैं मोस्ट ऑफ the application में, क्योंकि इसका एक्यूरेसी भी इतना अच्छा नहीं है। ये जनरली जहाँ नॉन क्रिटिकल एप्लीकेशन है वहाँ ही यूज़ करते हैं। वो क्यों है, इसका जो डिसएडवांटेज में हम लोग डिस्कस करने के बाद आपको क्लैरिटी हो जाएगा। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, डीसी करंट हम लोग संट का थ्रू मेजर करते हैं। संट is nothing but एक सिंपल एक, एक रेसिस्टेंस या नहीं है तो एक कॉपर स्ट्रिप जैसा आप लेते हैं और इसकी अक्रॉस आप मिली वोल्ट मेजर करते हैं हमेशा, ठीक है। अगर आप इसकी करंट ज़्यादा है तब इसकी एक फिक्स्ड रेसिस्टेंस है, इसका रेसिस्टेंस नॉन रेसिस्टेंस है, तो इसके अक्रॉस जो इसका करंट का वजह से इसका जो मिली वोल्ट आएगा आई इंटू are है वो आपको पता है मिली वोल्ट, उस मिली वोल्ट मेजर करके उस मिली वोल्ट को वोल्ट के बेसिस में हम लोग इसका मेजरमेंट करते हैं। अगर वो ये ओवर करंट बेस्ड है तो क्या करते हैं, अगर करंट बढ़ेगा तो मिली वोल्ट भी बढ़ेगा, लेकिन अंडर करंट बेस्ड में क्या होता है, अगर करंट बढ़ेगा तो आई इंटू are है ना, ये आर फिक्स्ड है आपको, ये shunt is nothing but simple एक नॉन रेसिस्टेंस वैल्यू है, ठीक है। वो एक रेजिस्टेंस मतलब ये कॉपर स्ट्रिप जैसे दिखते हैं आपको, तो इसका रेसिस्टेंस फिक्स्ड है, इसका करंट आपको बढ़ने की वजह से इसके अक्रॉस जो आई इंटू are है, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो मिली वोल्ट में रहेगा, क्योंकि आर है बहुत कम है। अगर इसको आर बढ़ा दिया तो आपको एक्चुअल करंट में ये अंतर पड़ेगा। हमको पता है कोई भी प्रोटेक्शन या मेजरमेंट है, आपको एक्चुअल जो करंट है या वोल्टेज को आपको ज़्यादा डिविएट नहीं करना चाहिए, इसीलिए हम लोग बहुत लो रेजिस्टेंस है कॉपर स्ट्रिप जैसे यूज़ करते हैं। तो ये नॉन रेजिस्टेंस है, आई इंटू are है, इसकी वजह से जो मिली वोल्ट जनरेट होगा, अगर वो करंट ज़्यादा है तो ये मिली वोल्ट इसके अक्रॉस जो मिली वोल्ट है वो भी ज़्यादा होगा, अगर करंट कम है तो इसके अक्रॉस मिली वोल्ट भी कम होगा। सो हमारा ओवर करंट बेस्ड प्रोटेक्शन में इसको क्या करते हैं, ये मिली वोल्ट ज़्यादा है तो हम लोग इनिशिएशन देते हैं कमांड, लेकिन ये हमारा अंडर करंट बेस्ड प्रोटेक्शन है। अगर ओवर करंट है तो हमको प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर अंडर करंट है, कभी भी आपको मिशन में आपको मिशन फील्ड का वाइंडिंग ओपन हो गया या नहीं तो ब्रश ओपन हो गया या नहीं तो ब्रश पूरा आपका पूरा वार्न आउट हो गया या स्लिप रिंग पूरा आपको वार्न आउट हो गया, स्लिप रिंग्स ओपन हो गया, ये सारे कंडीशन में क्या होगा, आपको फील्ड का करंट जाएगा ही नहीं है। या नहीं है तो आपको एक्सीलेटर में आपको फॉल्ट है, या नहीं तो एक्सीलेटर का पावर सप्लाई का रिलेटेड प्रॉब्लम है, या एक्सीलेटर का इसका कंट्रोल सप्लाई रिलेटेड प्रॉब्लम है, या कोई भी प्रॉब्लम है, अगर एक्सीलेटर ही बंद हो गया, हमारा डी ए वी आर ही बंद हो गया, तब भी आपको क्या करेगा, ये करंट आपको जाएगा ही नहीं है, राइट। उस केस में आपको क्या कर रहे हैं आप, इसकी अक्रॉस अगर मिली वोल्ट है, इसका नॉर्मल कंडीशन पे जो हम लोग मिशन में आपको जो मिनिमम करंट जितना रहते हैं, अगर वो करंट से इससे भी नीचे आपको कभी भी आपको इसकी नीचे करंट कभी भी जा रहा है तो इसका मतलब है आपको लॉस ऑफ Excitation कंडीशन है। वही इसका जो डिसीजन मेकर है फ्रेंड्स, हम इसी के बेसिस में हम इस प्रोटेक्शन करते हैं। सो सिंपली इसका अक्रॉस जो मिली वोल्ट है, अगर आपको नॉर्मल कंडीशन पे जो मिनिमम जो मिलते हैं उससे भी अगर नीचे मिला तो ये आपको डिसीजन लेते हैं आपको ये लॉस ऑफ Excitation कंडीशन है बोलकर, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये हमारा, लेकिन इसमें भी आपको बताया था इसका जो फॉर एग्जांपल स्टार्टअप कंडीशन है, स्टार्टअप कंडीशन पे ऑलरेडी इसमें कोई करंट नहीं रहते हैं, स्टार्टअप कंडीशन है, मशीन ऑलरेडी अभी चालू कर रहे हैं, तब आपको ये ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट ऑपरेट करके रखते हैं, तो इसीलिए इसको इंटरलॉक करना पड़ेगा स्टार्टअप के साथ। कभी भी आपको मिशन चालू हो रहे हैं तो ये प्रोटेक्शन आपको बाईपास में रहेगा, राइट फ्रेंड्स। सो क्योंकि स्टार्टअप का कंडीशन पे ऑलरेडी ये आपको करंट जीरो ही है, मीन्स फील्ड में आपको करंट जाएगा ही नहीं है, आपको जब Excitation ऑन नहीं करते जब तक आपको सिंक्रोनस स्पीड पहुंचेगा। सो इसीलिए स्टार्टअप का कंडीशन पे इसको न्यूसेंस ट्रिपिंग इससे नहीं अवॉइड करने के लिए हम लोग स्टार्टअप का कंडीशन पे इसको इंटरलॉक लगाते हैं। ये प्रोटेक्शन आपको एक्टिविटी नहीं होगा स्टार्टअप कंडीशन पे। जैसे ही मिशन एक बार स्टार्ट हो गया और इसका वोल्टेज बिल्ड हो गया, इसके बाद ये प्रोटेक्शन आपको लाइन में आता है फ्रेंड्स, ठीक है। सो हमको स्टार्टअप का साथ इसको इंटरलॉक करते हैं और ये प्रोटेक्शन हमेशा आपको टाइम डिलेड ही है, क्योंकि आपको ये प्रोटेक्शन से भी आपको समझ में आ रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि आपका डीएवीआर में क्या होता है, आपका सिस्टम में ट्रांसिएंट्स के हिसाब से आपको जनरेटर बहुत बार क्या होता है, आपको लैगिंग पावर फैक्टर से लीडिंग पावर फैक्टर में जाते हैं थोड़ी देर के लिए। उस केस में आपको लीडिंग पावर फैक्टर मतलब क्या है, जो आपका इसका जो फील्ड का फ्लक्स चाहिए, वो फ्लक्स चाहिए एयर गैप फ्लक्स, वो पूरा फ्लक्स आपको आर्मेचर करंट से ले रहे हैं, फील्ड करंट से नहीं ले रहे हैं। जैसा हम लोग पहले सिंक्रोनस मशीन का ऑपरेशन बताया फ्रेंड्स, सिंक्रोनस मशीन है एक कांस्टेंट फ्लक्स मशीन है, इसका जो एयर गैप में फ्लक्स है वो कांस्टेंट है। अगर वो एयर गैप का फ्लक्स कांस्टेंट करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इसका फील्ड से हम लोग फ्लक्स देकर एयर गैप का फ्लक्स सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। अगर फील्ड से हम लोग फ्लक्स दे रहे हैं तो क्या होगा, आपका आर्मेचर से कुछ रिएक्टिव करंट लेगा ही नहीं है। अगर फील्ड से फ्लक्स और ज़्यादा दे देगा तो ये आपको Reactive Power आगे भी सप्लाई करेगा, राइट फ्रेंड्स। सो अगर आपको फील्ड का फ्लक्स कम हो गया तो ये क्या करेगा, ऑब्वियसली वो सप्लाई से खींच लेगा, आर्मेचर करंट से खींच लेगा, सो that इसका जो फ्लक्स है वो कांस्टेंट मेंटेन करने के लिए करेगा वो, ठीक है। इसीलिए क्या कर रहे हैं हमारा इस इंडक्शन जनरेटर जैसे बिहेव कर रहे हैं, वो लीडिंग पावर फैक्टर देते हैं, वो सब रीज़न इसीलिए क्योंकि ये आपको कांस्टेंट फ्लक्स मिशन है, ये इसका एयर गैप फ्लक्स कांस्टेंट करने के लिए ट्राई करेगा, राइट फ्रेंड्स। सो इसी वजह से आपको क्या होगा, कभी भी आपको ट्रांसिएंट का कंडीशंस में क्या होता है, आपको ये मिशन एकदम स्विंग मारते हैं, या पावर स्विंग्स का केस में आपको, या आर्मेचर करंट से भी आपको जो for example out of slip हो गया थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए, या इसका जो ट्रांसिएंट केस में इसका जो स्विंग्स होते हैं पावर स्विंग्स, उस केस में भी ये Reactive Power थोड़ा आ, कम में भी जाते हैं, जीरो भी जाते हैं, नेगेटिव में भी जाते हैं थोड़े ड्यूरेशन के लिए। उस केस में ये रिले अननेसेसरी ऑपरेट करेगा। ये Reactive Power कभी भी जीरो हो गए मतलब क्या है, आपको फील्ड से कुछ भी, आपको फील्ड से जो करंट चाहिए आपको उससे कम है। अगर आपको Reactive Power और नेगेटिव हो गया मतलब फील्ड से आपको फ्लक्स ही नहीं मिल रहे हैं, आर्मेचर ही सारे फ्लक्स एरिया फ्लक्स प्रोवाइड कर रहे हैं, राइट। इसका मतलब आपको फील्ड में करंट नहीं जाएगा थोड़ी देर के लिए। सो ये फ्लक्चुएशन आपको डी अपने आप एडजस्ट करते हैं उस पावर स्विंग के साथ, तो उस कंडीशन पे अननेसेसरी न्यूसेंस ट्रिप करेगा। वो कंडीशन है आपको ट्रांसिएंट कंडीशन है, आपको मिली सेकंड में क्लियर हो जाएगा, लेकिन आपको मिली सेकंड के बाद ये जनरेटर जैसे पहले कंडीशन है ऐसे ही ऑपरेट करेगा। वो actually loss of excitation condition है ही नहीं है, right friends. So loss of excitation, इसीलिए लॉस ऑफ Excitation Protection बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोटेक्शन है, क्योंकि ये हमारा जो जनरेटर है बाकी सिस्टम का फॉल्ट्स के साथ या ट्रांसिएंट्स में इसका जो बिहेवियर है लॉस ऑफ Excitation जैसे ही आपको दिखेगा, ठीक है। सो इसीलिए इस प्रोटेक्शन में आप सिंपली इसका करंट का बेस्ड कर रहे हैं, तो उसको आप कभी भी आप इंस्टेंटेनियस नहीं कर सकते। इंस्टेंटेनियस कर दिया मतलब आप एक ब्लैकआउट का कंडीशन आप इसको लेकर आ, आ जाएगा, क्योंकि अगर हर मिशन आपको कोई भी एक मिशन आप ट्रिप हो गया तो वो मिशन आपको जो पावर स्विंग होगा, पावर स्विंग का केस में इसका हर मिशन ये आपको ट्रिप करेगा और हर मिशन आपको लॉस ऑफ Excitation में ट्रिप हो जाएगा ये डिटेक्ट करके। तो इसीलिए ये आपको कभी भी इंस्टेंटेनियस प्रोटेक्शन नहीं कर सकते हैं, ये आपको टाइम डिलेड प्रोटेक्शन है, सो that इसका जो पावर हमारा सिस्टम में जो ट्रांसिएंट्स है या पावर स्विंग्स का कंडीशन पे ये आपको कभी भी आपको न्यूसेंस ट्रिपिंग या माल ऑपरेशन नहीं करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। सो इसकी अब अगर आप डिसएडवांटेज देखेंगे तो डिसएडवांटेज क्या है फ्रेंड्स, सबसे पहले डिसएडवांटेज मैं आपको ऑलरेडी बताया था, ये आपको स्टार्टअप का कंडीशन पे अगर लॉस ऑफ Excitation हुआ है तो तब ये डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। और दूसरा कंडीशन, अगर आपको फील्ड में कभी शॉर्ट सर्किट हो रहे हैं तब भी आपको ये डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये करंट तो जा रहा है शॉर्ट सर्किट केस में, तो करंट इससे मिनिमम तो जाएगा नहीं है। वो जनरली ओपन सर्किट या इसका Excitation का रिलेटेड या ब्रश या स्लिप रिंग का रिलेटेड उस केस में ये ऑपरेट करेगा, लेकिन फील्ड का कोई शॉर्ट सर्किट है तब ये आपको ऑपरेट ही नहीं कर सकते हैं, ये इसका डिसएडवांटेज है। और इसका बाद इसका जो एक बार फॉर एग्जांपल कभी भी आपको लॉस ऑफ Excitation हुआ, आपका डी फेल हो गया, ठीक है, लॉस ऑफ Excitation हो गया, ये डिटेक्ट कर दिया, लेकिन ये ड्रॉप ऑफ होने के लिए आपको करंट क्या आना है, नॉर्मल आपको जाना चाहिए, लेकिन ये ये ड्रॉप ऑफ नहीं होगा, जनरली जीरो नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल जीरो पे आप ड्रॉप ऑफ दे दिया, लेकिन जीरो नहीं होगा क्योंकि आपको मशीन तो तुरंत तो जीरो स्पीड नहीं आएगा, आपको मशीन को ट्रिप भी कर दिया या इसका ऑपरेट भी किया, ठीक है। फॉर एग्जांपल क्या है फ्रेंड्स, इसका जो स्टार्टिंग है फॉर एग्जांपल ये फॉर एग्जांपल कोई भी ट्रांसिएंट का वजह से ये आपको स्टार्ट हो गया, ये ये करंट है इसका मिली वोल्टेज से कम हो गया, ये लॉस ऑफ Excitation Protection है स्टार्ट हो गया। इसका जो टाइम डिले फॉर एग्जांपल हम जो दिया था पाँच सेकेंड, लेकिन वो पाँच सेकेंड के अंदर ये नॉर्मल भी हो गया तो उसमें आपको ये ड्रॉप ऑफ नहीं होते, क्योंकि इसका जो ये ट्रांसिएंट कंडीशन पे इसका जो स्लिप फ्रीक्वेंसी का वजह से और इसका जो एसी इंड्यूस्ड ईएमएफ का वजह से थोड़ा करंट इसमें जाता ही रहेगा, ठीक है, तो थोड़ा करंट इसमें जाता ही रहेगा। सो उसमें भी आपको क्या होगा, सो ये आपको एक तरफ से आपको न्यूसेंस स्ट्रिपिंग जैसे है फ्रेंड्स, ठीक है, आपको लॉस ऑफ Excitation कंडीशन में भी और नॉर्मल कंडीशन पे भी इसका जो एसी करंट्स जी भी जो जाते हैं आपको जो for example loss of Excitation condition पे या नहीं तो ट्रांसिएंट कंडीशन पे क्या होता है हमारा एसी करंट भी इसमें जाते हैं। जैसे ही ट्रांसिएंट आते हैं तो ये आपको बाई लेंस लॉ के हिसाब से वो आपको एयर के फ्लक्स चेंज हो गया, उसमें आपको ट्रांसिएंट की वजह से जो एसी इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट करेगा और उसमें आपको जो करंट जाएगा वो करंट को भी ये फील्ड करंट जैसे ही समझेगा, राइट फ्रेंड्स। सो उसमें भी आपको ये एक रिले एक डिसएडवांटेज है, आपको एसी इंड्यूस्ड करंट्स और या एक्चुअली डीसी फील्ड करंट है वो ये रिले को समझ नहीं आएगा, राइट। सो ये भी इसका डिसएडवांटेज है। और इसका जो ड्रॉ ये ड्रॉप ऑफ ही नहीं हो सकते इंड्यूस्ड एसी करंट्स का वजह से। अगर ये for example induction AC generator जैसा अगर आपको इंडक्शन एसी जनरेटर जैसा अगर ये एक बार ऑपरेट होना शुरू कर दिया तब आपको क्या होगा, इंडक्शन एसी जनरेटर में ये आपको स्लिप फ्रीक्वेंसी पे इसका ये फील्ड वाइंडिंग में इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा और उसकी वजह से करंट फ्लो होगा आपको फील्ड डाइवर्टिंग रेजिस्टर का वजह से, और उस करंट का वजह से भी ये आपको ये रिले क्या करेगा, ये पिक ही नहीं होगा इसके बाद भी एक बार इंडक्शन जनरेटर का ऑपरेशन में चला गया तो। तो ये सारे आपको डिसएडवांटेज, इसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम डिले भी नहीं रख सकते हैं जब तक ये इंडक्शन जनरेटर जैसे मतलब स्लिप फ्रीक्वेंसी तक पहुंचेगा, ठीक है। ये सारे इसका डिसएडवांटेज है, इसीलिए इसको, लेकिन बहुत सिंपल और सस्ता रिले है, लेकिन ये सब डिसएडवांटेजेस की वजह से जहाँ आपको नॉन क्रिटिकल है, लाइक आपको कोई आपको डीजल जनरेटर है वहाँ आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई एक इमरजेंसी जनरेटर है, ठीक है, वहाँ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको जो क्रिटिकल जनरेटर है या नहीं है तो आपको कोई एक सिंगल जनरेटर है वहाँ भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको जहाँ एक बहुत बड़ा पावर रेटिंग का जनरेटर है तो उसमें आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। बेसिकली इसको नॉन क्रिटिकल और आपको लो रेटिंग का जनरेटर का केस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। सो ये हमारा डीसी Under Current बेस्ड है। सो नेक्स्ट वाला है फ्रेंड्स हमारा Reactive Power बेस्ड। मैं हमने ऑलरेडी बताया था ये हमारा जनरेटर है हमारा सिस्टम में जो फीड कर रहे हैं, अगर हम लोग ये इसका जो सीटी और पीटी लगा के हमारा रिले में Reactive Power अगर मेजर करेंगे, ठीक है, Reactive Power मेजर करेंगे तो हमने ऑलरेडी बताया था नॉर्मल कंडीशन पे ये एक्टिव और Reactive Power दोनों सिस्टम को फीड करेगा। लेकिन जब ये लॉस Excitation लॉस हो गए तो क्या करेगा, Reactive Power को ये सिस्टम से खींचेगा, मतलब इसका Reactive Power का डायरेक्शन आपको उल्टा हो गया, राइट फ्रेंड्स। सो अगर हम लोग Reactive Power है कभी भी नेगेटिव में, अगर रिवर्स डायरेक्शन में इससे ज़्यादा आ रहे हैं तो इसमें आपको रिले का इनिशिएशन दे सकते हैं, रिले आपको समझ सकते हैं ये लॉस ऑफ Excitation का कंडीशन है, राइट फ्रेंड्स। सो ये बेसिकली आपको जहाँ ये, ये आपको जैसे डीजल जनरेटर जैसे यूज नहीं कर सकते हैं, ये जहाँ जिस सिस्टम में आप इसको बाकी जनरेटर्स का साथ आप सिंक में कर चल रहे हैं उसी केस में इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये प्रोटेक्शन का आपको किसी में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ आपको सिस्टम में आपको कोई और जनरेटर है ही नहीं है तो ये लॉस ऑफ Excitation कंडीशन में इसका Reactive Power रिवर्स जाएगा ही नहीं है, क्योंकि कोई Reactive Power सोर्स ही नहीं है आपको सिस्टम पे, तब ये रिले ऑपरेट ही नहीं होगा। तो इसीलिए इस प्रोटेक्शन को आप जो ग्रिड वहाँ आपको जिस सिस्टम में आप सिस्टम का साथ आप सिंक कर रहे हैं और सिस्टम में और भी जनरेटिंग सोर्सेस है और वहाँ से आपको Reactive Power सोर्स मिलेगा, तभी ये रिले ये प्रोटेक्शन को आप, आ, यूज़ कर सकते हैं, इस बेस्ड प्रोटेक्शन को, राइट फ्रेंड्स। सो इसको भी आप, ये भी आपको इतना एक्यूरेट प्रोटेक्शन नहीं है जैसे हम लोग जैसे पहले बताया था ऐसे ही इसमें भी आपको जो एक्चुअल लॉस ऑफ प्रोटेक्शन या नहीं तो पावर स्विंग का कंडीशन या ट्रांसिएंट का कंडीशन है उसको डिस्टिंग्विश करना, या ये पावर स्विंग है या ट्रांसिएंट कंडीशन है या नहीं तो actual loss of Excitation condition है, उसमें आपको सिंपली Reactive Power बेस्ड में आपको डिस्टिंग्विश करना बहुत मुश्किल है। अगर आप इसका बेसिस में अगर आप डिसीजन ले रहे हैं तो आप ओनली नॉन क्रिटिकल एप्लीकेशन में ही इसको भी आप डिसीजन ले सकते हैं। क्रिटिकल एप्लीकेशन में, क्रिटिकल एप्लीकेशन मतलब जहां आपका इसका जनरेटर का पावर रेटिंग ज़्यादा ही है, उस केस में आप उतना मेगावाट का आप एक साथ इस सिंपली आप इसको Reactive Power देखकर इसको शट डाउन नहीं कर सकते हैं मशीन को, क्योंकि शट डाउन करेगा तो आपको इसकी वजह से आपको बाकी सिस्टम में इतना मेगावाट भी कम हो जाएगा और आपको अननेसेसरी सिस्टम को आप इसको अफेक्ट कर रहे हैं, राइट फ्रेंड्स। सो इसी वजह से आप जनरली इसको जो स्मॉल पावर रेटिंग का एप्लीकेशंस में उसी जो और जहां आपको बहुत पावर प्रोटेक्शन इसका जो प्रोटेक्शन का कॉस्ट बहुत सस्ता चाहिए तब आपको इस सिंपल प्रोटेक्शन में इस reverse Reactive Power based protection को आप यूज़ करते हैं। अदरवाइज इसको, इसको भी आप जनरली यूज नहीं करते हैं फ्रेंड्स, लेकिन इससे भी हम लोग लॉस ऑफ Excitation कंडीशन को आप डिटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। सो ये दोनों आपको डीसी करंट बेस्ड और हमारा reverse Reactive Power based protection है, बहुत सिंपल और आपको समझना भी बहुत आसान है। आगे और कॉम्प्लेक्स प्रोटेक्शन से उसके बारे में आगे वीडियोस में और डिस्कस करेंगे, आपको लॉस ऑफ Excitation प्रोटेक्शन के बारे में पूरा जानकारी पता चलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। सो ये फ्रेंड्स आज की हमारा वीडियो, हमारा साथ आगे भी बनाता रहिए for more and interesting videos. Thank you friends.